सात भक्ति की चर्चा हम लोग कर चुके हैं। यह आठवीं भक्ति है, बड़ी महत्वपूर्ण है। आठवीं भक्ति है आठों जथा लाभ संतोषा, सपने हूँ नहीं देख ही पर दोषा। आठवीं है कि जो कुछ मिल जाए उसे में संतोष कर लें। अनाप शनाप महत्वाकांक्षाएं अत्यधिक अपनी मनोकामना न रहने दें और सपने में भी किसी को दोष न देखें। मतलब दोष तो वैसे प्रत्यक्ष तो देखना ही नहीं है, सपने में भी नहीं देखना। ये दो बातें हैं। आइए इन दोनों बातों की व्याख्या करते हैं। आज की समस्याओं का कारण क्या है कि हमें जो मिल रहा है उसमें हमें संतोष नहीं है, हमारी तृष्णा बढ़ती चली जा रही है और सारी की सारी समस्याओं का कारण ये है कि हम ये नहीं जानते कि हम क्या चाहते हैं, कितना चाहते हैं। हमने कोई एक बॉर्डर लाइन नहीं तय की है कि यहाँ तक मिल जाएगा तो हम संतोष कर लेंगे। सबसे बड़ी परेशानी क्या कारण है कि असंतोष का मूल कारण क्या है कि और ज़्यादा पाना, और ज़्यादा पाना, जो ग्रीड है आदमी की बढ़ती चली जा रही है। हमारे परम पूज्य गुरुदेव के पास लोग आते, वो कहते गुरुदेव बीस हज़ार तनख्वाह मिल रही है और बढ़वा दीजिए, चालीस हज़ार तनख्वाह मिल रही है और बढ़वा दीजिए। वो ये नहीं सोचते कि किसी को तनख्वाह नहीं मिल रही है, किसी को कुछ और नहीं है उनके पास। गुरुदेव कहते थे इनकी कृत्रिम गरीबी है, ये बनावटी गरीबी, दीनता दरिद्रता जीवन भर हावी रही यदि तो मन में कभी संतोष नहीं रहेगा। मन असंतुष्ट, मन खिन्न, मन उदास, मन ग्लानि से भरा हुआ, तो ऐसे मन में भगवान कैसे आएंगे? भगवान तो वहाँ विराजते हैं जहाँ संतोष धन हो। संतोष धन पाया नहीं, साधु हुआ तो क्या हुआ? साधु बनने की कोशिश की पर संतोष धन तुझे मिला ही नहीं। संतोष धन अगर आ जाए तो जीवन में शांति ही शांति आ जाती है। भक्ति संतोष देती है। कबीरदास जी कहते हैं, साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं, साधु भी भूखा ना जाए। कितना अच्छा मार्मिक है कि इतना ही दीजिए कि घर का पालन ठीक तरह होता रहे, मैं भी भूखा नहीं रही हूँ, साधु भूखा न रहे। इससे ज़्यादा मत देना, इससे कम मत देना। भगवान से मांगे हम तो उतना मांगे जितना कि हमारे ज़रूरी है। हम जब अनाप शनाप मनोकामनाएं करने लगते हैं, मनोकामनाओं की कोई हमारी लिमिट नहीं रहती, कोई सीमा नहीं रहती, तो फिर असंतोष पैदा हो जाता है। और वो असंतोष उद्विग्नता, चिंता, बेचैनी, मानसिक तनाव और आज की सबसे बड़ी बीमारी स्ट्रेस वो लेके आता है। हमारी संस्कृति में एक परंपरा रही है भिक्षा पर निर्वाह। अब वो एक भिक्षावृत्ति तो वो जो मैंने आपको बताई कि हमारे परम पूज्य गुरुदेव के पास आते थे, उनको मैं उनको भिखारी कहूँगा जो बीस हज़ार रुपये मांग रहे हैं, चालीस हज़ार रुपये की तनख्वाह के बाद भी मांग रहे हैं, एक लाख की तनख्वाह मिल जाएगी तो भी उनको संतोष नहीं है। पर हमारी संस्कृति भिक्षावृत्ति पर टिकी हुई है, जितना मिल जाए उससे काम चल जाएगा और उतना ही लेते थे जितना की ज़रूरत हो। हमारे साधु जब भिक्षा पर निकलते थे तो भिक्षा पर ही सब कुछ टिका हुआ था। पर आज की भिक्षावृत्ति उसके सामने देखा जाए तो एक प्रकार से ऐसी हो गई जैसे छप्पन लाख साधु गुरुदेव उस ज़माने में कहा करते थे, आज करीब एक करोड़ साधु होंगे। सब नहीं है ऐसे, परंतु आप उसमें दस परसेंट कम कर लीजिए जो अच्छे हैं, पर नब्बे परसेंट ऐसे जो भिक्षावृत्ति पर टिके हुए हैं, ये लोग नहीं। मैं पुराने ज़माने की बात बताता हूँ आपको, कश्मीर ले चलता हूँ।
कश्मीर में कल्हन नाम के विद्वान थे, उन्होंने राज तरंगिणी नाम का एक ग्रंथ लिखा है। उन बड़े गरीबी में, बड़े शानदार गरीबी में, मतलब ये कि कोई असंतोष नहीं, मन में कोई परेशानी नहीं, उसी में जीवन जीना। पंडित आए, ऐश्वर्य ठाट बाट कुछ नहीं, ढेर सारे पंडित भारत भर के सम्मेलन में आए। उन्होंने कहा कल्हन से मिलने चलें। कल्हन के पास आए तो उन्होंने कहा अरे कुछ भी नहीं है आपके पास, इतने बड़े राजा के आप दरबार के वो हैं और प्रमुख विद्वान हैं यहाँ के, कश्मीर के ही नहीं बल्कि भारत की शान है। राजा को शायद विद्वानों का आदर करना नहीं आता। उन्होंने अपनी भाषा में कहा अति सानिध्यम अनादरम, अत्यधिक सानिध्य आपका मिला है ना, इसलिए अनादर करता है आपका, और अनादर करता है इसलिए आपको देता नहीं है। उन्होंने कहा भाई हमारी इतनी ज़रूरत है, हम राजा से नहीं मांगते, आप लोग परेशान मत होइए। पर पंडित जन सब राजा के पास पहुँचे। इतने बड़े विद्वान जो भारत भर में पूजे जाते हैं उन्हें आप फटे हाल रखते हैं, आपको शर्म नहीं आती? राजा ने कहा कि भाई ऐसा है कि हम उनको देने की कोशिश करते हैं तो वो फिर राज्य से चले जाएंगे, वो इतना ही चाहते हैं, वो लेना ही नहीं चाहते। हमने बहुत कोशिश की, हमने इनडायरेक्टली कोशिश की, डायरेक्टली कोशिश की, परंतु हम पे नाराज़ हो जाते हैं। उन्होंने कहा आप लोग ट्राई करना चाहते हैं तो आप लोग पंडित लोग सब जाइए। पंडित लोग को ऐश्वर्य धन दिया, सब कुछ दिया कि कल्हण जी के लिए हम भिजवा रहे हैं, कल्हण के लिए। उन्होंने कहा कि सारा के सारा ऐश्वर्य धन आपको दिया जा रहा है और ये राजा से हम लेके आए हैं। कल्हण ने अपनी पत्नी से कहा राजा अभिमानी हो गया है, अब इस राज्य में हमको रहनी रहने रहना चाहिए, वो समझता है कि हम खरीद सकता है, चलो राज्य छोड़कर चले चलते हैं। पत्नी से कहा। राजा ने आके माफ़ी मांगी कि भगवान ये पंडित लोग हमारी परीक्षा ले रहे थे, बाकी हम तो आपको इस यहीं रखना चाहते हैं। कल्हण बोले ब्राह्मण का धन है तप और विद्या, ब्राह्मण तप पर और विद्या पर टिका रहता है। परम पूज्य गुरुदेव ने जीवन भर अपने आप को तप में निरत किया और विद्या का अर्जन किया। तपस्वी नहीं होगी तो विद्या नहीं आएगी आपके पास, तपस्वी के पास ही विद्या आती है। ओढ़ी हुई गरीबी थी, खादी की एक धोती एक कुर्ता, बस इसी में जीवन भर उन्होंने काटा। वे चाहते तो बहुत कुछ भोग विलास के साधन जुटा सकते थे। आज हम देखते हैं कई साधु सन्यासियों को सोने की चैन पहने बैठे रहते हैं। दिखता तो है कि भाई साहब आप स्वामी स्वामी जी के बारे में ये बात करते हैं, स्वामी जी तो केवल एक कपड़ा बस ओढ़े हुए थे और कुछ नहीं था। तो एक कपड़े के साथ जो कंचन है, एक कपड़े के साथ जो चमचमाती हुई गाड़ियाँ हैं, एक कपड़े के साथ जो इतना भोग विलास के साधन है घर में, हमारे गुरुदेव ने तो एक पंखा को भी नहीं चलाया कभी। गर्मी के मौसम में पंखा उसी के लिए चलाते थे जो आता था अतिथि उसके लिए। एक तपोनिष्ठ वेद मूर्ति कहला है, विद्या के आधार पर वेद मूर्ति, तप के आधार पर तपोनिष्ठ। ये डिग्री उनको खुद नहीं दी, खुद नहीं ली उन्होंने, लोगों ने दी उनको, जन सामान्य ने दी। और उसमें जो देने वाले थे वो थे डॉक्टर राधाकृष्णन, वेद मूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य, अखिल भारतीय Gayatri Pariwar के संस्थापक, संरक्षक और जीवन भर सादगी का जीवन, जैसा एक जीवन ब्राह्मण का होना चाहिए। ब्राह्मण वो होता है जो सीमित में निर्वाह करता है, जीवन भर सादगी और ऐसा कुछ प्रयास कि हम औरों को दे सकें जितना भी हो सके अपने ज्ञान के माध्यम से। मैं ये नहीं कह रहा धन प्राप्ति का प्रयास नहीं करना चाहिए, मतलब पुरुषार्थ ही ना करें, नहीं पुरुषार्थ तो करें, पर पुरुषार्थ और तृष्णा में तालमेल नहीं बैठा, अति महत्वाकांक्षी बन गए, धन के पीछे भागने लगे, तो फिर इस होड़ में स्वास्थ्य भी चला जाएगा, चरित्र भी चला जाएगा और जीवन भी चला जाएगा। आज के एमबीए जितने होते हैं उन सबको देख देख के मुझे ये लगता है कि सारा जीवन इनका जो है इसी में चुक जाएगा। चालीस साल की उम्र तक ये निचुड़ जाते हैं, शुष्क हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि ये धन के पीछे भागते हैं। चालीस हज़ार तनख्वाह, अस्सी हज़ार तनख्वाह, और आपने सुना है एक करोड़ तक की तनख्वाह का ऑफ़र, डेढ़ करोड़ तक की तनख्वाह का ऑफ़र हमारे यहाँ के एम को दिया गया है। अब क्या कर लेंगे इस धन में ये? इनसे काम लिया जाएगा सात दिन गुणा चौबीस घंटा। तो फिर अत्यधिक पाने की जो आकांक्षा है इसको थोड़ा सा आदमी के जीवन में कम किया जाना चाहिए। हम उतना ही रखें जितना ज़रूरी है, बस, इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। हमारे पास कम से कम दस फ्लैट होना चाहिए। अभी पिछले दिनों एक राजनीतिक के यहाँ छापा पड़ा तो पंद्रह सौ करोड़ रुपए की संपत्ति मिली। अब ये क्या तरीका है? ये तरीका बताता है कि आप किसी और का शोषण करके आप किसी और की कीमत पर जीवन जी रहे हैं। मैं आपको उदाहरण देना चाहता हूँ। एक भारत के एक बहुत ही महान परंपरा का, जिसका जिसकी स्थापना की थी पेशवा, बाजीराव पेशवा के न्यायाधीश श्री राम शास्त्री। राम शास्त्री बहुत सादगी से रहते थे, कभी किसी का पैसा नहीं लेते थे। जितनी तनख्वाह उन्होंने निर्धारित की थी उतनी ही तनख्वाह बाजीराव पेशवा उनको देते थे। एक बार उनकी पत्नी उनसे मिलने गई, पेशवा की पत्नी से, तो वहाँ गई तो उन्होंने कहा आप इस ऐसी धोती साड़ी पहन के आई हैं, आपके पास कुछ भी श्रृंगार नहीं, केवल चूड़ियाँ पहनी हैं, हम आपको श्रृंगार देते हैं। बोले नहीं, हमारे पति नहीं चाहते ये बात। अब सब जानते थे परंतु वो मानी नहीं उन्होंने। अब कभी-कभी नारी ऐसी हो जाती है कि आ, कभी किसी परेशानी में पड़ जाती है तो कुछ कह नहीं पाती। रानी कह रही है और कह रही है कि नहीं आप आज हमारे कहने पहन लीजिए। सारा श्रृंगार किया उनका, अपने हाथों से किया, सोने का श्रृंगार, साड़ी बड़ी कीमती पहनाई और साड़ी कीमती पहना करके उनसे कहा आप पालकी में चली जाइए। जैसे वो पालकी में जाकर पहुंची तो पालकी जो थी उसमें से नीचे उतरी और दरवाज़ा खटखटाया पालकी वालों ने कि साहब मालकिन आई हैं। बोले कौन मालकिन? यहाँ तो कोई मालकिन नहीं रहती। बोले आपकी पत्नी आई है। बोले ये हमारी पत्नी नहीं है। और उनसे कहा बहन जी आप हमारी पत्नी होती तो पालकी में नहीं आती, जैसी गई थी वैसी आती, आप हमारी पत्नी नहीं, आप चली जाइए। पत्नी समझ गई कि राम शास्त्री क्या कहना चाहते हैं। राम शास्त्री की मर्यादा को उन्होंने रखते हुए वो वापस गई, पालकी में ही गई, क्योंकि वो जो सम्मान था उनको दिया गया था उसका सम्मान करना रखना चाहती थी, कपड़ों का, श्रृंगार का। और उन्होंने कहा कि वापस चलो, जहाँ उनके कपड़े पुराने वाले रखे थे वही पहने, श्रृंगार उतारा, जो सामान्य चूड़ियाँ थीं वो पहनी, वापस पैदल चलती हुई आई। जैसे दरवाज़ा खटखटाया, राम शास्त्री बोले आपका स्वागत है, आप हमारी पत्नी हैं। पहले क्यों नहीं पहचाना? तो पहले भी तो हम आए थे। बोले नहीं, पहले जो आई थी वो कोई और थी।
बाजीराव की हम ये रिश्वत स्वीकार नहीं करेंगे, हम इस रिश्वत से बहुत नाराज़ हो जाएंगे और फिर जो न्याय करेंगे वो पूरा के पूरा उसके खिलाफ जाएगा, इसलिए तुम ऐसा काम मत किया करो। उसने उसके बाद राम शास्त्री की पत्नी ने इस उदाहरण से सीखा कि हमारे पति का जो जीवन कर्म रहा है हमको उसी के साथ चलना चाहिए। उतने की इच्छा रखो जितने में तुम्हारा संतोषपूर्वक पालन हो जाए। सीमा का निर्धारण हमें करना है। हमारे गुरुदेव ने एक वाक्य कहा है, प्रसन्न रहने के दो ही उपाय हैं। क्या? अपनी इच्छाएं कम करें, अपनी आवश्यकताएं कम करें, अपनी महत्वाकांक्षाओं को कम करें, परिस्थितियों से तालमेल बिठाएं। आवश्यकताएं कम करें, परिस्थितियों से तालमेल बिठाएं। अधिक से अधिक जितनी आप आवश्यकताएं बढ़ाएंगे उतनी ही आपकी अपनी चादर को समेट लीजिए, अपने पैरों को समेट लीजिए, अपनी चादर अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। विजयनगरम के राजा थे कृष्णदेव राय। विजयनगरम आंध्र की एक स्टेट कही जाती थी और उसके राजा थे। पंचदशी के रचयिता विद्या जो विद्यारण्य थे वो उनके गुरु थे। उनके राज्य में एक साधारण गृहस्थ संत के रूप में रहते थे। बड़े विद्वान, भिक्षाटन द्वारा पाठशाला चलाते थे और वहाँ उनके यहाँ से निकले हुए छात्र बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे स्थानों पर पहुँचे, बच्चों को निःशुल्क पढ़ाते थे। राजा ने अनुदान देने की कोशिश की, उन्होंने कहा हम नहीं लेंगे, हम ब्राह्मण हैं, हमारा धन है तप, तप द्वारा ही हम विद्या का विस्तार करेंगे। मैंने कहा था ना ब्राह्मण के दो, दो धन हैं, तप और विद्या। तप द्वारा ही विद्या का विस्तार करेंगे। बच्चों को निःशुल्क पढ़ाते थे। महामंत्री ने कहा परीक्षा ले ली जाए, निष्प्रह हैं तो वास्तव में देख लिया जाए कि इनको कोई किसी प्रकार का प्रलोभन तो नहीं है। आज तो यूजीसी और इन सब से पैसा लेने के लिए और दुनिया भर के पैसे लेने के लिए कितनी ज़्यादा प्रपंच रचे जाते हैं और लोग पढ़ाने के लिए करते हैं, परंतु उन्होंने अपने गुरुकुल से ही अपनी तपश्चर्या के माध्यम से इतना कुछ किया। पत्नी भिक्षा लेने आई, एक दिन पति आते थे भिक्षा लेने, एक दिन पत्नी आई आती थी भिक्षा लेने, तो ऊपर चावल और अंदर अंदर हीरे मोती उन्होंने रख दिए और गुप्तचर महिलाएं साथ में कर दी क्योंकि पत्नी आई थी। तो गुप्तचर महिलाओं से कहा क्या बोलती हैं वो पूछना। उनके पति बोले जोर जोर से आवाज़ आ रही, क्या कर रही हो तुम, क्या फेंक रही हो? बोले वो राजा के यहाँ चावल आज यही भिक्षा लेने गई थी तो राजा ने चावल के साथ साथ एक कंकड़ पत्थर भी डाल दिए उसमें, उनको निकाल रही हूँ, उनको बीन रही हूँ, उनको फेंक रही हूँ। हीरे मोती को कंकड़ कहते हुए उन्होंने फेंक दिए। तो वो बोली गुप्तचर जो महिलाएं थी कि बहन जी हम आपके साथ ही आई हैं, ये तो हीरे हीरे मोती हैं। बोले तुम्हारे लिए होंगे, मेरे लिए नहीं। जब राजा ने सुना तो उसने कहा कि हमने बहुत बड़ी गलती की, ऐसा साधु हमारे यहाँ से चला जाएगा बड़ी दिक्कत होगी। परम पूज्य गुरुदेव का एक वाक्य मैं आपको सुनाना चाहूँगा। साधु ब्राह्मणों के देव समुदाय से पूछना पड़ेगा कि व्यक्तिगत सुविधाओं में कटौती करके सत्प्रवृत्ति संवर्धन की सेवा साधना के लिए वे क्यों अपने आप को समर्पित करते रहे हैं। ऋषियों की परंपरा में विलासियों की तरह धन उपार्जन क्यों नहीं किया गया? क्यों उन्होंने गरीबों जैसा बाना पहना? बताइए कितना मर्मस्पर्शी प्रश्न है जो गुरुदेव पूछ रहे हैं। आखिर ईश्वरचंद विद्यासागर, भामाशाह, मानधाता, अशोक, हर्षवर्धन, इन सबको देने की देने की क्यों सूझी? उन्होंने अपनी संपदा उत्तराधिकारियों के लिए क्यों नहीं छोड़ी? आज हर आदमी अपने बच्चे के लिए सोचता है, सोचता है उसके लिए सारी संपदा छोड़ दें, परंतु इन लोगों के लिए कहते हैं कि इन लोगों ने सारी संपदा बांट क्यों दी? आपको मालूम है कि हर्षवर्धन हर वर्ष एक एक प्रकार का यज्ञ किया करते थे और वो सर्वमेध यज्ञ होता था। यहाँ हर की पेड़ी है haridwar में जहाँ हम रहते हैं, यहाँ हर की पेड़ी है जिसको बहुत प्रसिद्ध है। यहीं पर वो और उनकी बहन राजेश्वरी आकर के सारा के सारा धन बांट देते थे। साल भर में एक बार पूरा अच्छी तरह से सुपात्रों को दान देते थे और फिर कमा लेते थे, फिर बांटते थे। खाने की तुलना में खिलाने का महत्व बहुत ज़्यादा है। विदेह राजा जनक का उदाहरण देखें, राजा मितव्ययी थे, परिश्रमी किसान के रूप में रहते थे। वो चाहते तो राज्य करते, परंतु मितव्ययी एक परिश्रमी और खुद किसान के रूप में हल जोतते थे। चाणक्य एक चक्रवर्ती शासन के प्रधानमंत्री थे, विश्वविद्यालय के कुलाधिपति थे, पर उनका रहने का तरीका बिल्कुल एक सामान्य ब्राह्मण की तरह से। दीपक था तो एक दीपक जो शासन की तरफ से दिया गया था वो जलाते थे तो उससे शासकीय काम करते थे। अपना कोई व्यक्तिगत काम आता था तो उस दीपक को बुझाते थे, अपना दीपक जला के उससे अपना काम चलाते थे। अपने दीपक का खर्च भी उतने लेते थे जितना कि एक कुलाधिपति को वेतन मिलता है उसके अंतर्गत। जब आदमी देना ही देना सीख जाता है तो देवता बन जाता है, देवत्व देना सिखाता है। देने का स्वाद आ गया तो वो धरती का देवता बन जाता है। हम देवता बनने का प्रयास करें, जथा लाभ संतोषा, जितना मिल जाए उसमें संतोष करके देते ही रहें, बांटते रहें। जो आदमी बांटता है उसको बदले में मिलता है। एक उक्ति है उपनिषद की, शतहस्तम समाहर शत सहस्त्र हस्तम संकिर। शतहस्तम समाहर, सौ हाथों से कमाओ, सहस्त्र हस्तम संकिर, हजार हाथों से बांटो। और तीसरी उन्होंने लिखी तो नहीं है पर मैं बताता हूँ, हजार हाथों से कमाओ तो फिर लाख हाथों से बटोरो, लाख हाथों से आपको मिलेगा बदले में, फिर बांट दो। मैं एक और कथानक सुनाना चाहता हूँ। कथानकों से आपको भक्ति के बारे में थोड़ा सा ज्ञान मिलेगा और कथानकों से ये बात समझ में आ जाती है। मंदसौर का एक सुल्तान था जो जिसके बारे में कहते थे जिसे न दे भगवान उसे दे मंदसौर का सुल्तान। सुल्तान था, खजाना लुटाता रहता। मंत्री वगैरह भी कहते हैं कि भाई खजाना लुटाते रहते हो, बोले नहीं मुझे बांटने में खूब आनंद आता है। कैसा आनंद था? अहंकार की तृप्ति वाला आनंद, बस वो केवल उसको बांटने का आनंद मिलता था बस। वहाँ एक मस्तराम फ़कीर थे, वो कभी नहीं लेते थे उनसे। उन्होंने कहा ये फ़कीर जो है मैं इसको दे कर के रहूँगा। उसने वेश बदल के बैठ गया, तरबूज बेचने वाला बन गया और उसने कहा तरबूज ले जाओ, तरबूज ले जाओ। तो एक तरबूज उनके हाथ में पकड़ा दिया, उन्होंने उसकी कीमत दे दी। तो बोले नहीं नहीं देने की ज़रूरत नहीं, ले जाओ, ये आपके लिए है, आप फ़कीर हैं। हीरों से भरा हुआ था। अब वो समझ गए, दिव्य दृष्टि से देखा कि इसमें तो हीरे हीरे भरे हुए हैं। अब वो जैसे आगे बढ़े, उन्होंने एक दूसरा आदमी को देखा, वो भी तरबूज खरीदने जा रहा था। उन्होंने उससे कहा ले तू बड़ा तरबूज है, तू इसको ले ले, छोटा तरबूज मुझे दे दे, मेरे को तो इतने से काम चल जाएगा। वो भी उसको दे दिया। तो फिर सुल्तान बोला कि वो आपको हमने वो दिए थे, एक तरबूज दिया था, आपने उसको खोल के नहीं देखा, आपकी तो स्थिति नहीं बदली, आप तो यथावत हैं। उसके बाद से उक्ति बनी, जिसको नहीं दे भगवान उसे क्या देगा सुल्तान।
सुल्तान कहता है जिसको नहीं दे भगवान उसे क्या देगा सुल्तान। तो फिर उसके बाद उन्होंने कहा हम पैसे के बल पर किसी को खरीद नहीं सकते, जो जिसको जिस रूप में जीना है वो वैसा ही जिएगा। और जो संत होते हैं वो हमेशा संत जैसा जीवन जीते हैं। सबसे बड़ा बल तप का बल है, गुरु के अनुदानों का बल है, विद्या का बल है, अपरिग्रह का बल है। अधिक संग्रह न करना, अप-, अपरिग्रह के लिए सारे खजाने खोखले हैं, भगवान उन्हें दिखाकर परीक्षा लेता है। अपरिग्रह की सिद्धि जब आ जाती है, परिग्रह यानी समेटना, अपने पास ढेर सारा इकट्ठा कर लेना। अपरिग्रह यानी जितना जरूरी उतना रखना, बाकी सब बांट देना। ढेर सारे लोग, ढेर सारे कपड़े, ढेर सारे जूते, ढेर सारे सामान, क्यों अनाप शनाप क्यों खरीदी करते हैं आप? मॉल्स खुल गए हैं, प्लाजा खुल गए हैं, क्यों खरीदी करते हैं? ये सारे के सारे दूसरों जो ऐसा धन है जो आपके बेईमानी की कमाई है उससे आप पैसा खरीदते हैं, अंततः आप अपना ही नुकसान करते हैं। ईश्वर की नज़र में आप चोर बन जाते हैं। एक घटनाक्रम सुनाता हूँ मैं कि अगर जिसको मिलना है वो मिलेगा, ड्यू है उसको मिलेगा। खजानों की चर्चा होती है कि सब खजाना कहीं से मिल जाए, छप्पर फाड़ के मिल जाए, हम करोड़पति बन जाए रात भर में। एक अंजन सिद्धि का प्रकरण आता है अघोर संप्रदाय में। अघोरी स्वामी थे बनारस के, वो भिक्षा मांगने पहुँचे तो शिवराम किंकर के यहाँ पहुँचे। बड़े विद्वान थे बनारस के शिवराम किंकर। ऐसा कहते हैं उनके बारे में कि स्वप्न में पतंजलि ने उन्हें पढ़ाया था। योगी थे, व्याकरण के सिद्ध पुरुष थे, बचपन में विवेकानंद के शिक्षक भी रहते, ऐसा भी कहा जाता है। विवेकानंद को पढ़ाया था उन्होंने व्याकरण। अघोरी उनके यहाँ भिक्षा लेने पहुँचे तो उन्होंने कहा कि इतना ही है जितना दे रहे हो। अरे भाई तुम्हारे घर में खजाना गड़ा हुआ है, तुमने देखा कि नहीं? माँ तुम चाहो तो हम खजाना दिखा सकते हैं। शिवराम किंकर बाहर अभी क्या दिखा रहे हैं अघोरी? तो उन्होंने कहा कि ये कह रहे हैं खजाना गड़ा हुआ है हमें हमारे घर के आंगन में। तो वहाँ से बोले अच्छा तो आप दिखाना चाहते हैं? बोले नहीं हम आपको दिलाना चाहते हैं। बोले नहीं आप दिखा दीजिए, दिला नहीं पाएंगे। तो उन्होंने अंजन लगाया आँखों में, अंजन यानी सुरमा, एक अंजन लगाया, उन्होंने दिखने लगा खजाना। जितना खोदते उतना गहरा चला जाता, जितना खोदते दो फीट खोदते तो दो, दो फीट और अंदर चला जाता। ऐसे करीब करीब साठ फीट गहरे तक चले गए और धन नहीं मिला। क्यों? धन, धन जो है वो ड्यू व्यक्ति को ही मिलेगा, सब नीचे चला जाता। इसी बीच उनके शिष्य ने बीस रुपये का मनी ऑर्डर भेजा। बीस रुपये का मनी ऑर्डर आ गया, भगवान संतोषी थे। उन्होंने कहा देखो जितना ज़रूरी था उतना आ गया, इससे आज का भोजन भी हो जाएगा, हम जो अघोरी जी आए हैं इनको हम दीक्षा भी, भिक्षा भी दे सकेंगे और बाकी जो अपने पास जो है उससे हमारे आने वाले दस पंद्रह दिन का बीस दिन का खर्च भी निकल जाएगा। विवेकानंद राजा महाराजाओं के महलों में रहे, ऐसे भी स्थान में रहे जहाँ तीन दिन तक भोजन नहीं मिला। इसी पर उनने सॉन्ग ऑफ सन्यासी लिखा है। गाता हूँ तुम्हें सुनाने को, मनुष्य तू महान है, पिंजड़े का विहंग मत बन, एक जैसी मनस्थिति रखें, मिला तो ठीक, नहीं मिला तो कोई बात नहीं। स्वामी विवेकानंद की एक घटना और है। ट्रेन में बैठे थे, एक सेठ सेठानी सामने टिफ़िन खोल के खाने लगे और पूड़ी कचौरी इन्हीं के सामने खा रहे हैं। इनसे कहे जा रहे हैं इतने हट्टे कट्टे हो, अरे कहीं मजदूरी करो और तुम्हें कोई नहीं मिलता हो मालिक तो हमको बताओ, हम तुम्हें अपने नौकर रख लेंगे और उसके बाद तुम काम करना। ये क्या गेरुआ वेरुआ कपड़े पहने हुए हो तुम।
खाना खा लिया पूरा। विवेकानंद ने तीन दिन से भोजन नहीं किया था और विवेकानंद को ऑफर भी नहीं किया उन्होंने, और ऑफर करते तो विवेकानंद नहीं लेते। एक स्टेशन आया, वहाँ रुके, तो उस स्टेशन पर उतर गए विवेकानंद। सेठ भी पीछे नीचे उतर गए, देखो हमें नौकर की ज़रूरत है, तुम हमारे साथ चलो और तुम हमारी नौकरी करना, हम तुम्हें देंगे। तुम भूखे हो तो हमारा खाना भी नहीं खाया, स्वाभिमानी हो, पर नौकरी करोगे तो हम तुमको देंगे। इतने में एक हलवाई भाग भाग आया, बोले भगवान मैं सो रहा था, सुबह का काम करके थक गया था, जाके सो रहा था। भगवान सपने में आए रामचंद्र जी और उन्होंने कहा कि मेरा भक्त भूखा जा रहा है, उसको भोजन दो, भोजन लेकर के आया हूँ। स्वामी जी हंसे और बोले देखिए हमारे भोजन की व्यवस्था तो पहले से ही हो गई थी, आप क्यों परेशान थे? जिस स्टेशन पे, अपरिचित स्टेशन पे स्वामी जी उतर गए, वहाँ पर वो व्यक्ति आके कह रहा है, स्वामी जी ने ऐश्वर्य भी देखा और स्वामी जी ने दूसरा हिस्सा भी देखा। पिता की मृत्यु के बाद अभाव, अभाव ही अभाव। पिता की मृत्यु के पहले बहुत ऐश्वर्य घर में, कर्जदारों के चक्कर लगने लगे और यहाँ तक हो जाता था कि वो दो, दोस्तों के चले जाते और कहते मैं माँ मैं दोस्तों के खा लूँगा, आप खा लेना। मालूम था घर में दो रोटी के बराबर आटा है, तो बच्चे खा लें, छोटी बहनें खा लें, माँ खा लें, और कभी कभी आधा आधी रोटी का टुकड़ा मुंह में डाल करके पानी पी के चले जाते थे। ये कष्ट भी उन्होंने देखा है। एक जमींदार की लड़की जो उनके साथ पढ़ती थी, उनके प्रति आकर्षित थी, उनके सौंदर्य को देखकर उसने कहा तुम मुझसे शादी कर लो, तुम घर जमाई बन जाओ, सारा धन तुम्ही को मिलेगा। तो उन्होंने कहा मैं जो देख रहा हूँ पूरा का पूरा हाड़ मांस की काया के अंदर छिपा हुआ एक खोखला देख रहा हूँ, मुझे कोई बड़ा काम करना है और मुझे तुम्हारे धन को नहीं देखना। भक्ति की पराकाष्ठा उनकी इतनी ज़्यादा थी कि उनको गुरु मिले, ठाकुर की कृपा से सारी व्यवस्था हो गई। ठाकुर ने कहा मोटे अनाज की और तुझे छोटे मोटे कपड़े की कोई दिक्कत नहीं आएगी, तेरे घर में सब ठीक होगा। इस भक्ति का दूसरा प्रसंग है, सपने हूँ नहीं देख ही पर दोषा। तो सपने में भी किसी का दोष मत देखो। सामान्यतः हम दूसरों को दोष देखते हैं, हम फेल तो बीमा मास्टर, बीमारी, पढ़ाई, हड़ताल के कारण, और हम पास तो हमारे कारण, बीमारी है तो मौसम खराब, दोषों का। दूसरों का निरंतर हम चिंतन करते हैं, अंतःकरण हमारा दूषित है। गीता कहती है श्रद्धामयो अयम पुरुष यो यच्छद्रः स एव सः। ये व्यक्ति श्रद्धा का पुंज है, जो सा जो जैसा सोचता है वैसे ही बन जाता है। अगर आप बार बार दूसरों के बारे में दोषी दोष देखते रहेंगे तो आप भी दोषी बन जाएंगे, आपका अंतःकरण भी दूषित हो जाएगा। मैथिलीशरण गुप्त साठ के दशक में राज्यसभा के मनोनीत सदस्य बने। उनसे किसी ने पूछा कि आपको कैसा लगता है? बोले बड़ी घुटन की अनुभूति होती है। चाय चाय पिलाओ किसी को सवेरे इस दिल्ली में तो बदले में पर निंदा का सुख मिलता है दिल्ली वालों से। दूसरों की निंदा करते हैं, ये, ये खराब, वो खराब, ये खराब। झांसी के चिरगांव के रहने वाले थे, सबकी बुराई करते हैं लोग बाग, राष्ट्र की बुराई। बोले हम तो चाय पिलाते हैं और ऐसा शहर हमने केवल दिल्ली देखा, भैया हमें तो यहाँ से मुक्ति दिलाओ तो हम जगह चिरगांव जाके बैठे और काव्य अपना लिखें।
ये जो एक और जो बात बताई उन्होंने इस दिल्ली के दोष के बारे में, उन्होंने कहा हर हर व्यक्ति चाहता है हमारी समाधि राजघाट के पास बने, हर नेता की ये इच्छा है, ये कोई दिल्ली है, दिल्ली रहने लायक नहीं है। मित्रों, ये जो पर निंदा का दोष है, इसको वो कहते थे विटामिन एन, निंदा विटामिन। ये इस इस शहर की सबसे बड़ी समस्या विटामिन एन। श्यामाचरण लाहिड़ी की एक घटना है, मैं बताना चाहता हूँ। वो बात तो मजाक में बता रहा था मैं। गुरुदेव से, अपने गुरुदेव से मिल चुके थे, महाअवतार बाबा से मिल चुके थे, कुंभ में गांजा सुल्फा पीने वाले साधु देखे, उनके दोष ही दोष दिखे। इसी बीच क्या उन्होंने कहा कि ये सब के सब ऐसे ही खाते हैं और अन्य क्षेत्रों में पड़े रहते हैं, कुछ काम वाम नहीं करते। उनके गुरु आए महाअवतार बाबा, उनके पैर दबाने लगे। महाअवतार बाबा की स्थिति देखकर वो आश्चर्यचकित हो गए, घर आकर ध्यान किया, महाअवतार बाबा प्रकट हुए, बोले दोष मत देखा कर, तू नहीं जानता उनके अंदर कितने कितनी अवतारी चेतनाएं भरी पड़ी थी, उनको मैं देख सकता हूँ, और तू दोष देखता है, अच्छाई भी देख। जीवन का सबसे बड़ा गुण दूसरों के दोष देखना। मित्रों, यदि हम दोषों को देखना बंद कर दें तो वास्तव में हम बहुत सारी परेशानी से बच सकते हैं। एक प्रसंग सुनाता हूँ आपको राखाल महाराज का, ब्रह्मानंद जी जिनका नाम था, आध्यात्मिक प्रमुख थे रामकृष्ण मिशन के सब सबसे पहले, और शारदानंद जी सबसे पहले जनरल सेक्रेटरी थे। दो नए साधु आए, सफ़ेद कपड़े वाले, श्वेत वस्त्रधारी, जो दस साल तक उनको श्वेत वस्त्र में रखा जाता था। उनमें आपस में झगड़ा हो गया, एक ने दूसरे को चांटा मारा, दूसरे ने दूसरे को चांटा मारा। तो उन्होंने कहा भाई कोई और तरीका है? तो बोले नहीं साहब, निकालना पड़ेगा। शारदानंद जी बोले निकालना पड़ेगा, ऐसे आदमी ध्यान नहीं रख सकते। उन्होंने कहा अच्छा चलो ऐसा करो, ध्यान के लिए बुला लो। राखाल महाराज के बारे में विवेकानंद का ये कहना था कि अध्यात्म के संग्रहालय हैं, spirituality के म्यूजियम है। सभी गहरे ध्यान में बैठ गए, डेढ़ घंटे में सारा मनोमालिन्य मिट गया, जो खटपट थी समाप्त हो गई। रामकृष्ण कहा करते थे परमहंस, दोषे गुणे मानुस, हर व्यक्ति में दोष और गुण भी होते हैं। हम स्वप्न में भी किसी का दोष न देखें, स्वप्न तभी निर्मल जब हमारा अंतःकरण साफ हो। अफ्रीका का एक कबीला है, स्वप्न में भी यदि कोई अपराध देख लिया हो किसी के प्रति कि हमने इसको इसके बारे में कुछ कहा, इसके बारे में, अगले दिन जाके उससे माफ़ी मांग लेता है। आप देखिए कितने निर्मल हृदय के हैं अफ्रीका के कबीला के रहने वाले, दूसरों से माफ़ी मांग लेते हैं। ऐसे ऐसी जगह यदि हम अपने अंदर बना लेंगे, अपना अंतर जगत को दूषित होने से बचा लेंगे। आप जानते हैं कबीरदास जी कहते हैं, बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलियो कोई, जो दिल खोजा आपना, मुझसे बुरा न कोई, मुझसे बुरा कोई नहीं। आप दूसरों को दोष मत देखिए, आप अपने आप को देखिए। युधिष्ठिर या धर्मराज क्यों कहलाए? क्योंकि दुर्योधन और युधिष्ठिर की तुलना में दुर्योधन ने देखा सब जगह दोष ही दोष, युधिष्ठिर ने देखा सब जगह अच्छा ही अच्छा ही। हमारे गुरुदेव का एक वाक्य सुना के अपनी बात समाप्त करूंगा। परम पूज्य गुरुदेव ने कहा है, अंतिम तीन चार वर्षों में 1971 की बात है, जब विदाई ले रहे थे मथुरा से, फिर उसके बाद मथुरा से फिर वापस नहीं गए, मथुरा से haridwar आ गए, haridwar से हिमालय चले गए। उन्होंने कहा हमने हमारे जीवन में एक दोष आ गया है कि खींच छल्लाहट हमारे जीवन में आ गई है, और हम आत्मसमीक्षा करते हैं तो हम सोचते हैं हमने न जाने कितनों को डांटा होगा, तो हमें ऐसा लगता है कि हमने जिनको चोट पहुंचाई उनसे हम क्षमा मांगते हैं। ऐसी होती है महानता संतों की। सबसे बड़ी भक्ति है कि सपने में भी किसी के दोष मत देखिए, जितना मिल जाए उसमें संतोष करिए। यदि दो चीज़ आपके अंदर आ गई, आपका जीवन महान बन जाएगा। इस नवधा भक्ति के आठवें प्रसंग को यदि आप जीवन में उतार लें, आपका जीवन बदल जाएगा।